Hello and welcome everyone, welcome to agriculture Adda247. दोस्तों आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है इस सेशन में। ये हम लोग Foundation क्लास की बात कर रहे हैं। Foundation क्लास में आज हम लोग agriculture engineering को पढ़ने वाले हैं। कुछ छोटे-छोटी चीज़ें हैं जिनको आज हम लोग कवर करेंगे। पिछले क्लास में हमने क्वेश्चंस पूछे थे, बच्चों ने बहुत अच्छे आंसर दिए। वास्तविक में आप क्वेश्चंस को कर रही है, मतलब कि हमने जो क्वेश्चंस लगाए हैं इसमें जो हम लोग प्रैक्टिस करते हैं अपने 4 बजे वाली मंथन क्लास में या फिर हम लोग सब्जेक्ट वाइज क्लास में, तो हम लोग पहले से ही इस प्रकार से प्लान करके रखे हैं कि आपको आए हुए क्वेश्चंस की सारी प्रैक्टिस हो जाए। आप यहाँ पर थ्योरी को पढ़िए बहुत अच्छे तरीके से, छोटी-छोटी चीज़ों की बारीकियों को समझिए और प्रैक्टिस करने के लिए आप वहाँ पर हमसे जुड़ सकते हैं। लास्ट क्लास में हमने ये पूछा था कि आई ए जो है ये किसका फॉर्मेट है, नेचुरली जो पाया जाता है किसका फॉर्म है, तो ये ऑक्सीजन का है, बिल्कुल सही बच्चों ने जवाब दिया। और गैसियस फॉर्म पूछा था, इसका आंसर इथाइलिन था, बिल्कुल सही था। आज हम लोग agriculture engineering शुरू करने जा रहे हैं। ये Foundation क्लास है जो किसी भी एग्जाम में अगर agriculture engineering आती है तो बहुत ही फायदेमंद होने वाली है। तो बच्चा लोग जो भी जुड़ गए हैं तो पहले ये जान लो कि आज हम लोग जो बेसिक्स हैं agriculture engineering के, आज हम लोग उसको कवर करेंगे, छोटी-छोटी चीज़ों को बहुत अच्छे से समझेंगे और आपको ये बताएंगे कि वास्तविक में agriculture engineering क्यों जरूरी है भारत के लिए, क्यों जरूरी है फार्मर के लिए और क्यों जरूरी है एग्रीकल्चर स्टूडेंट के लिए, क्यों इसे सिलेबस में रखा गया है। अगर हम लोग बात करते हैं agriculture engineering की, चलिए शुरू करते हैं इसको। दोस्तों जैसे ही हम लोग देखते हो अपने फॉर्म पर ट्रैक्टर है या फिर देखते हो इंप्लीमेंट्स को बहुत डिफरेंट डिफरेंट तरीके के, या फिर आप ग्रीन हाउस को देखते हो, प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन को देखते हो, आप डिफरेंट डिफरेंट मशीनरीज को देखते हो, आप जब देखते हो तो मॉडर्नाइजेशन की तरफ इंडिया कितना अच्छा मूव कर रहा है। कहीं ना कहीं production को इंक्रीज करने के लिए, जैसे कि नई वैरायटीज का आना जितना ज़रूरी था उतना ही ज़रूरी था मैकेनाइजेशन का आना, क्योंकि मैकेनाइजेशन का मतलब होता है मशीनीकरण, और मशीनीकरण की तरफ सीधे एक इशारा आता है कि हम लोग आधुनिकता की तरफ बढ़ रहे हैं। बिल्कुल आजकल के फॉर्मेट को अगर देखा जाए तो बहुत सारी ऐसी मशीनरीज हैं जिनको बहुत अच्छी तरीके से ऑपरेट करने के लिए भी बहुत अच्छा टेक्निकल नॉलेज चाहिए, साथ साथ में इक्विपमेंट जो कंप्यूटर ऑपरेटेड है, साथ साथ में जैसे आप मशीनरी की बात करो, जैसे ट्रैक्टर की बात करो, जो सबसे कॉमन चीज़ है मशीनरी में जो agriculture में यूज़ होता है, एक से एक अच्छे एडवांस ट्रैक्टर वो भी हमारी इंडियन कंपनीज के द्वारा कैसे कैसे बनाए जा रहे हैं। और विश्व में अगर हम लोग बात करते हैं तो ट्रैक्टर कहां से इंट्रोड्यूस हुआ, कैसे हमारी मैकेनाइजेशन को हमारी दिशा मिली, आज सब उस पर बात करने वाले हैं। चलिए जैसे agriculture engineering की बात करते हैं तो आप इंजीनियर का मतलब समझते हैं, जैसे आप मैकेनिकल इंजीनियर देखते हैं, सिविल इंजीनियर देखते हैं, तो इंजीनियर का मतलब होता है ना इंस्ट्रूमेंट से होता है। बिल्कुल यहाँ पर भी हम लोग इंस्ट्रूमेंट की बात करने वाले हैं, छोटी-छोटी चीज़ें जो हमारी agriculture के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, आज हम लोग उस पर बात करने वाले हैं।
क्या इंजीनियरिंग इसके पीछे लगी है, आज हम लोग इस पे बात करेंगे। जैसे सबसे पहले तो सबसे बेसिक चीज़ है जिसको हम लोग बोलते हैं ट्रैक्टर। इसको तो हम लोग देखते हैं तुरंत एक चीज़ समझ में आती है कि बहुत पुराना ट्रैक्टर होगा, कहीं ना कहीं ये मतलब नाइन्टीज़ वाला है। और इसके बाद में आज जब हम लोग ट्रैक्टर की तरफ जाते हो तो आपने देखा होगा बहुत सारे मॉडिफिकेशंस हुए। कहीं ना कहीं जब हम लोग विश्व की बात करते हो तो जब ट्रैक्टर आया होगा तो लोगों का आश्चर्यचकित ये रह जाना होगा कि ट्रैक्टर भी इतना काम कर सकता है। Agriculture में जो फॉर्म की नीड है, यानी कि जो पावर की नीड है, वो कहीं ना कहीं हम लोग ट्रैक्टर से पूरी कर सकते हैं। हमेशा एक चीज़ को दिमाग में रख के ही किसी सब्जेक्ट को पढ़ना शुरू करते हैं जिसको बोलते हैं इंटरेस्ट। ये इंटरेस्ट कहाँ से डेवलप होगा? ये होगा जब आप सब्जेक्ट को समझ लो। जैसे हमने बताया कि आप वर्ल्ड की हिस्ट्री में जाओगे तो आपको agriculture engineering की बहुत अच्छी हिस्ट्री मिलने वाली है। भारत अपने production को बहुत कम करता गया, मतलब उसका production ना के बराबर था, करता गया क्या वो था ही, ठीक है। और जब हम लोग बात करते हैं मैकेनाइजेशन की ओर बढ़ने की, जब तक हम लोग आज़ादी की तरफ नहीं आए तब तक मैकेनाइजेशन की तरफ तो बिल्कुल भी नहीं आ पाए। लेकिन जब आज़ाद होते हैं तो हमको भी उड़ने का मौका मिला और हमने भी मैकेनाइजेशन को अपने यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया। लेकिन तब भी इतना अच्छा इंट्रोड्यूस नहीं कर पाए। जब हमारे यहाँ एलपीजी मॉडल आता है 1991 का, तब हम लोग थोड़ी सी चीज़ों में और अच्छे से लिबरल हुए, थोड़े से ग्लोबलाइज हुए। तब हमने बाहर की मशीनरीज को अडॉप्ट किया। अडॉप्ट करने के बाद यहाँ पर कंपनीज को बुलाया, इन्होंने यहाँ पर बनाना शुरू किया। और उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद अभी 30 साल भी नहीं हुए, 30 साल होते ही अब हम लोग जो मैकेनाइजेशन है उसमें बहुत अच्छा मकाम हासिल कर रहे हैं। 2015 की एक योजना शायद तुम्हें याद हो, समाम के नाम से थी, जिसको बोलते हैं सबमिशन ऑन agriculture मैकेनाइजेशन। वो आई और उसने कुछ ऐसे ऐसे चेंजेस के बारे में बात किया, अभी हम आपको उसके बारे में बताते हैं। पहले ट्रैक्टर के बारे में जान लो। उन्नीस सौ चौवन में एक ट्रैक्टर आता है जो हम लोग नॉर्मल 400 मतलब कि फॉर्म माल के नाम से। इसके बाद में आप देखिए 1959, 1998, 2007, इसके बाद में 2009, 10, 16 और 2018। आज हम लोग जब 2023 में हो तो आप देखते होंगे कितना मॉडर्न हो गया है, कितने फॉर्म इक्विपमेंट कितनी मॉडर्नाइज तरीके से उसको हम लोग ऑर्गेनाइज कर लिए या फिर उनको इन्वेंट कर लिए हैं, ऐसे तरीके से बना लिए हैं। ये एक हमारी हिस्ट्री है, एक तरीके से हम समझते हैं कि कैसे हम लोग आगे बढ़ते चले आए। आज जो मॉडर्नाइजेशन है उसके ट्रैक्टर के व्हील देख के ही समझ में आता है कि पहले के तरीके के कैसे थे और आज कैसे हैं। चलिए, एक तरफ हम लोग ट्रैक्टर की कंपेयर करते हैं तो जब हम लोग अट्ठारह सौ चौरानवे में बात करते हैं तब ट्रैक्टर का नाम तो था लेकिन इस तरीके का बनाया गया था। जो पहले फॉर्म बनाया गया फॉर्मेट कैसा था, आज वही कॉन्सेप्ट है, वही रूल है, लेकिन हमने उसको इतना मॉडर्न कर दिया है। इसको देख के आपको लगता होगा कहीं ना कहीं ये ऐसा तो नहीं ये तोप लेके जा रहा है, लेकिन नहीं, ये ट्रैक्टर ही है और फॉर्म में ही काम करने वाला है। इतना मॉडर्नाइजेशन हमने अडॉप्ट कर लिया है। जब हम लोग बात करते हो समाम की, समाम किसान योजना 2021 एक्चुअली में समाम इंट्रोड्यूस हुई थी 14-15 के जब हमारा समय था 2014-2015। हमने एक चीज अडॉप्ट की, submission on the agriculture mechanisation. ये मैकेनाइजेशन क्यों करना है सबको, मैकेनाइजेशन की तरफ क्यों बढ़ना है? तो रीजन आता है कि हमको भी मॉडर्नाइज होना है, हमको भी फॉर्म में पावर अवेलेबिलिटी को बढ़ाना है। क्यों बढ़ाना है, एक बात समझो, जब तक आप किसी एक लैंड एरिया पे काम करने वाले ह्यूमन ही अगर काम करते रहेंगे तो क्या production को बढ़ता हुआ देख देख सकते हैं या कह सकते हैं कि बढ़ जाएगा? तो आपको बता दें ऐसा नहीं हो सकता, आपको पावर इंट्रोड्यूस करनी पड़ेगी। जब पहले के लोग थे वो ह्यूमन के टोटल ह्यूमन पावर इन्वॉल्व हुआ, फिर इसका एनिमल पावर इंट्रोड्यूस हुआ, आज हम लोग मैकेनिकल पावर को इंट्रोड्यूस कर दिए। बहुत तरीके के, पांच तरीके के पावर कौन कौन से हैं जो agriculture में काम आते हैं, आज हम उनकी सारी बातें करने वाले हैं। कहीं ना कहीं मॉडर्नाइजेशन की तरफ जाते जाते एक चीज़ तो समझ में आती है कि हमको जो मॉडर्नाइजेशन है, साथ में मशीनीकरण का युग है, इस पे अपने पार्टिसिपेशन को कैसे बढ़ावा देना है, कैसे इसको इंक्रीज करना है। क्योंकि फार्म की पावर अवेलेबिलिटी जब हम इंक्रीज कर देंगे, अपने खेत पे लगने वाले पावर को बढ़ा लेंगे, तो कहीं ना कहीं हम जो है production को भी बहुत अच्छे से इंक्रीज कर सकते हैं। इसलिए ये सब्जेक्ट बहुत पढ़ना जरूरी हो जाता है। और agriculture engineering से लोग तो बीएससी करते हैं, मतलब एक ग्रेजुएशन का सब्जेक्ट भी है, यानी कि हम लोग उसमें छोटी छोटी चीज़ों की मशीनीकरण यानी ट्रैक्टर की पूरी हिस्ट्री की तो बात छोड़ो, इसके बाद उनके पार्ट्स को भी बहुत अच्छे से संभालते हैं। तो हम लोग यहाँ पर बहुत ज़्यादा तो डिटेल में नहीं जाएंगे, लेकिन हाँ कुछ अच्छी हिस्ट्री है उसको भी कवर करेंगे, फार्म के पावर के बारे में बात करेंगे। नेक्स्ट जो हमारी क्लास आएगी उसमें हम टर्मिनोलॉजीज को लेके आएंगे, क्योंकि बच्चों को बहुत छोटे छोटे टर्म्स हैं जो agriculture engineering के समझ में नहीं आते। तो विश्वास मानो आप हमारे साथ जुड़ चुके हो तो आपको बहुत कुछ मिलने वाला है। फ्री ऑफ कॉस्ट में बहुत सारी चीज़ें हम यूट्यूब पर भी देने वाले हैं, क्योंकि बच्चों को लगता है कि कैसे पढ़ते हैं, कैसे चीज़ों का इंटरेस्ट आएगा, तो हम तो आपको ये सब चीज़ें सिखाने वाले हैं ही। साथ में पैड बैच में कुछ और चीज़ों को इंक्लूड कर लेते हैं साथ में, और थोड़ा सा इलोबरेट भी करके थोड़ा ज़्यादा समझाना होता है। लेकिन हाँ, एक बार कहीं ना कहीं बेसिक्स को हम इसलिए क्लियर कर रहे हैं कि बच्चे का इंटरेस्ट आएगा तो वो पढ़ने में ज़रूर थोड़ी रुचि दिखाएगा। चलिए शुरू करते हैं। समाम योजना क्या थी? मशीनीकरण की ओर, क्योंकि लोग पहले क्या था कि मात्र मात्र अपने जो फार्म पावर था वो सिर्फ और सिर्फ एनिमल ड्रॉन जानते थे और इसी पे हम लोग डिपेंडेंट रहे। लेकिन आज की बात करो, समाम आते ही आप बहुत सारे ड्रोन्स की देखते होगे, उस पर सब्सिडी मिल रही है, सरकार खुद चाहती है बढ़ावा देना। अब कैसे बढ़ावा दें? जैसे आप आज ग्रीन एनर्जी की तरफ बढ़ना चाहते हैं तो आप लोग नहीं खरीदेंगे, मान लीजिए स्कूटी लेना, इलेक्ट्रिक नहीं लेंगे, सरकार योजना निकालती कि हम आपको सब्सिडी भी दे देंगे, तो आपको लगता है हाँ ये तो ठीक है, अब तो लेना ही चाहिए, तब भी नहीं लेंगे, हम आपको लोन भी प्रोवाइड कर देंगे, अब तो लोगे, और भी कुछ चाहिए। जब आप सारी चीज़ों का आपकी सुविधा के अनुसार कर देंगे तो आप एक बार कहीं ना कहीं मजबूर हो जाते हैं चीज़ों को लेने या अडॉप्ट करने के लिए। और सरकार भी इसीलिए पीछे पड़ी रहती है कि हमको अडॉप्ट कैसे कराना है, ये उसके पॉलिसी मेकर जानते हैं।
इसीलिए तमाम योजना आई। इसके बाद बहुत सारी सब्सिडी के माध्यम से आज हम लोग कस्टम हायरिंग सेंटर भी देखते हो। ये कस्टम हायरिंग सेंटर क्या ही है, बस एक ही चीज हमको चाहिए, मैकेनाइजेशन। और मैकेनाइजेशन को बढ़ावा देने के लिए आप मशीनरी नहीं खरीद सकते हैं। ऐसी मशीनरी है जो आप बहुत महंगी, आप नहीं खरीद सकते हैं। कोई बात नहीं, आप हायर कर लीजिए, हायर करके आवर के हिसाब से चला लीजिए, उनको किराया पे कर दीजिए, आपके पावर की अवेलेबिलिटी भी बढ़ जाएगी, साथ में किसी दूसरे का भी लाभ हो जाएगा, मतलब उसका किराया भी बच जाएगा। और उसको खोलने के लिए सरकार ने इतना पैसा दे रखा है कि वो आराम से खोल ले, ठीक है ना, उसको सब्सिडी दे रखी है, वो आराम से इसका फायदा ले सकता है। इस प्रकार से मैकेनाइजेशन को इंक्रीज किया जा रहा है। भारत में फार्म पावर की बात करो तो लगभग जो है दो किलो के समथिंग है और उसे कंटिन्यूअसली और इंक्रीज किया जा रहा है। जब हम लोग नाइनटीन नाइंटीज़ में थे तो हमने अपना लक्ष्य रखा था कि हाँ लगभग दो किलो के समथिंग पहुंच जाए, दो दशमलव जीरो दो किलो, लेकिन आज हमारा दो प्राप्त हो चुका है। अब हम लोग ढाई पौने तीन अपने जो लक्ष्य है उसको बढ़ा रहे हैं ना। जैसे हम लोग क्या करते हैं, अपना एक एम प्राप्त करने के लिए दूसरी जगह बढ़ जाते हैं, बिल्कुल सेम सेम तरीके से। तो इस तमाम योजना आती है, ये भी मैकेनाइजेशन को बढ़ावा देती है। अगर हम लोग मशीनरी की बात करो टॉप टेन एग्रीकल्चर मशीन्स में, तो हम लोग प्लाव को जानते हो बहुत अच्छे से, ट्रैक्टर को जानते हो, प्लाव को जानते हो, कल्टीवेटर को जानते हो, रोटावेटर को जानते हो, ट्रेलर को जानते हो, ट्राली जो होती है। इसके बाद बैलर जो हमारा बैलर होता है इसको जानते हो, सीड ड्रिल को जानते हो, स्प्रेयर, हार्वेस्टर या फिर पावर टिलर, इन सब के बारे में हम लोग एक एक करके अपनी agriculture engineering में बहुत अच्छे से इंजीनियरिंग करते हैं, इनके बारे में सारी चीज़ों को सीखते हैं। खैर, अभी अपनी क्लास को शुरू करने से पहले हमने छोटी-छोटी चीज़ें जो बताई हैं, अब हम इंट्रोड्यूस कराना चाहेंगे कि हम लोग फार्म पावर की ज़रूरत किन कार्यों के लिए पड़ती है, मतलब फार्म पर होने वाले कार्य कौन-कौन से हैं। अगर हम लोग नॉर्मल पावर की बात करो तो ह्यूमन पावर तो सब कहीं आजकल है ही, साथ में और कौन से कौन कौन से पावर हैं उनके बारे में भी बात करेंगे। जैसे अगर हम लोग बात करते हैं फार्म पर, तो ऑपरेट मशीनरीज को ऑपरेट करने के लिए, it may be for the seed bed preparation, seed bed जो आपका है उसकी प्रिपेयर करने के लिए, या फिर आप सीड बेड जैसे आपको प्रिपेयर होते दिख रहा है मशीनीकरण के माध्यम से, साथ साथ में आपको सोइंग दिख रही है, ये सोइंग करने के लिए, बुआई करने के लिए मशीनरी का प्रयोग, वाटर पंपिंग करने के लिए जब आप इरिगेशन करते हो, कैनाल से कर रहे हो या फिर आप लिफ्टिंग कर रहे हो, तो आपको भी मालूम है आप वाटर पंप लगाओगे और पंप चलाने के लिए भी क्या चाहिए, पावर जरूरत होगी, वो भी डिफरेंट टाइप की हो सकती है। It may be आप ट्रैक्टर से यूज कर रहे हो, हो सकता है आप इलेक्ट्रिसिटी का यूज कर रहे हो, हो सकता है आप रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी यानी कि सोलर का यूज कर रहे हो। ये सारे आपके पास ऑप्शन है, ये कार्य आप करते हो। साथ साथ में और कौन कौन से हैं, ये हम हिंदी और इंग्लिश दोनों में अपनी पीपीटी को बना के रखा है। जो बच्चे को दिक्कत आती है कि सर हिंदी हिंदी, तो बेटा आप हिंदी में भी आराम से पढ़ लोगे, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। चलिए वही हम लोग बात करते हो और क्या कर सकते हो स्प्रेइंग करने के लिए, जैसे ये बंदा कर रहा है ना, क्या कर रहा है, स्प्रे कर रहा है खेत में। मशीनीकरण के माध्यम से आप देख सकते हो एक जगह पर खड़े होके कितनी दूरी तक कवर कर सकता है। तो ये हमारी मशीनीकरण है, आप यहां पर भी नहीं छोड़ रहे हो, देख रहे हो यहां पर भी आराम से हो रहा है। इतनी तरीके से मशीनीकरण हमारी डेवलपमेंट हो चुका है, बढ़िया हो चुका है।
इंटर कल्टीवेशन, खड़े खेत में कोई काम करना है तो भी आप कर सकते हो, साथ में हार्वेस्टिंग का काम करना है तो भी आप कर सकते हो, थ्रेसिंग का काम करना है वो भी कर सकते हो, साथ साथ में processing भी कर सकते हो। इन सब के बारे में बहुत डिटेल स्टडी करते हैं। चलिए कोई बात नहीं, अभी तो सिर्फ इतना ही जान लेते हैं। अगर हम लोग भारत की बात करते हो तो भारत में फार्म पावर जो है वो कहीं ना कहीं उसके सोर्सेस हम पांच मान लेते हैं। इस तरीके से डिवाइड करते हैं कि एक एक करके सबके प्रोज और कॉन्स, क्या फायदे हैं और क्या नुकसान है, इसके बारे में बात करेंगे। दोस्त अगर हम लोग फार्म पावर की बात करते हो, जिसको हम लोग बोलते हो कैसे कैसे आता है, तो सबसे पहले तो वर्क कर रहा है कौन, मैन, यानी कि हम बोल सकते हैं सबसे पहला पावर तो कौन सा हो जाता है, ह्यूमन पावर हो जाता है, मैन पावर हो जाता है, जो हम लोग मेनली मानते हैं। दूसरी तरफ अगर हम लोग बात करते हैं तो एनिमल वर्क कर रहे हैं, ये एनिमल पावर है, यानी कि जो agriculture में एनिमल्स का यूज किया जाता है। बेसिकली आप जब पढ़ते हो आपके दिमाग में सिर्फ बैल आता होगा, तो आपको बैल दिमाग में नहीं रखना है, क्योंकि आप कैसे हैं, आपको ब्रॉड माइंड सोचना है। हमारे यहाँ बैल का प्रयोग होता है, बाकी सब जगह नहीं, बाकी सब जगह घोड़ों का भी प्रयोग होता है, हाथियों का भी प्रयोग होता है ना। agriculture में हाथी का तो नहीं बोल सकते, हाँ ना, घोड़ों का, गधों का, सबके पावर की हम लोग बात करते हैं, ऊंट के पावर की, सब में फार्म पावर की बात करते हैं, ठीक है ना। एक चीज को ब्रॉड माइंडेड होकर समझिएगा। तीसरी तरफ बात करते हैं मैकेनिकल। मैकेनिकल का मतलब होता है, मतलब आप मशीन के माध्यम से जो भी काम करते हो मैकेनिकल पावर में आता है। वही हम लोग इलेक्ट्रिक पावर की बात करो, जो इलेक्ट्रिसिटी है, ठीक है ना, जो खंबे के माध्यम से पहुंचती है, वो हमारी इलेक्ट्रिसिटी पावर है, वो भी काम करती है। और सबसे जरूरी और सबसे last renewable source of energy, ये क्या होता है, वही जिसको हम लोग खत्म नहीं कर सकते, है ना, जैसे सोलर हो गई, विंड हो गई, हमारी जो ये सब हमारी है, ये कौन सी है, ये रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है फार्म पावर के लिए, जिनको हम लोग मेनली सोर्सेस हैं हमारे फार्म पावर के बात करते हैं। ये हमारा हिंदी में वही लिखा है, मानव शक्ति, पशु शक्ति, यांत्रिक विद्युत और नवीनीकरण। ह्यूमन पावर की बात करते हो, ये काम करता हुआ आदमी दिख रहा है, ये फार्म पावर में मेनली सबसे पहला और सबसे कॉमन है। अगर इसकी बात करो तो बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स हो जाता है ऑपरेशन स्मॉल इंप्लीमेंट के लिए। जो छोटे-छोटे इंप्लीमेंट हैं उनको चलाने के लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है ह्यूमन का पावर, ये बहुत ज़रूरी है। दूसरा, ये बेसिक भी हो सकता है क्योंकि ये हर एक मौसम में और हर एक प्रकार से ये काम करता, कर सकता है, क्योंकि इसकी फार्म पावर अवेलेबिलिटी बहुत अच्छी है। भारत की बात करो तो बहुत अच्छी है, क्योंकि यहाँ पर जनसंख्या की बात करते हो तो बहुत ज़्यादा है, इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। स्मॉल इंप्लीमेंट की बात करते हो, छोटे-छोटे जो हमारे जो इंप्लीमेंट्स हैं उनको यही यूज़ करता है, जैसे चाफ कटिंग हो गई, चारा काटने वाली मशीन हो गई, इसके लिए कोई मशीनरी नहीं, आदमी अपना चलाता है ऐसे ऐसे करके। लिफ्टिंग वाटर, वाटर को लिफ्ट करने के लिए, खींचने के लिए, थ्रेशिंग करने के लिए, विनोइंग करने के लिए लोग ज़्यादातर जो है ह्यूमन पावर का ही यूज़ करते हैं, इसको याद रखेंगे। साथ में अगर बात करते हो एवरेज मैन पावर जो होता है वो कितना जनरेट करता है, तो एचपी जिसको हम लोग बोलते हो हॉर्स पावर, क्या बोलते हो, हॉर्स पावर की बात करते हो तो हॉर्स पावर जो हमारा शक्ति है उसका एक मात्रक है एचपी। तो ह्यूमन जो करता है वो पॉइंट वन एचपी जनरेट करता है। कितना, पॉइंट वन एचपी। एक एचपी में बात करते हैं तो सात सौ वाट होते हैं। कितने होते हैं? सेवन फोर सिक्स वाट। अगर उसकी बात करोगे तो बेटा याद रखना, अगर हम लोग 75 वाट बोल सकते हो, क्योंकि आप पॉइंट वन की तरफ जा रहे हो, आप इधर भी एक दशमलव कर लेना, तो ये लगभग हम लोग इसको 75 वाट मान लेते हैं। वैसे चौहत्तर दशमलव छः वाट हुआ, ठीक है ना, इसको याद रखेंगे। ठीक, एक एचपी बराबर सात सौ छियालीस, ये याद रखेंगे। चलो अगले पे आते हैं। जो हमने आपको बताया है वही सारी चीजें यहां पर नोट डाउन है, सेम सेम हिंदी में। चलो अगले क्वेश्चन पे आ, अगले टॉपिक पे आते हैं। इसका क्या-क्या फायदा हो सकता है और क्या-क्या इसका नुकसान है, दोनों बातों को तो जान ही लेते हैं। अगर ह्यूमन की बात करो, बहुत इजीली अवेलेबल है, कहीं भी अवेलेबल मिल जाएगा। दूसरी बात करो, ऑल टाइप ऑफ वर्क, सारे तरीकों के कार्य करने के लिए सक्षम है, किसी भी तरीके का काम इससे करवा लीजिए। अगर हम लोग बात करते हो डिसएडवांटेज की, तो हाँ कहीं ना कहीं ये कॉस्टली है, क्योंकि और अगर किसी से तुलना करोगे पावर से तो ये कॉस्टली तो है। तीन सौ रुपये दिहाड़ी लगने वाली है। अब आप सोच लीजिए क्या कराने वाले हैं इससे, ठीक है ना, पहले से इतना विचार करके रखिएगा। कहीं ना कहीं एक कॉस्टली भी होता है। दूसरा, इफिशियंसी बहुत लो है, बहुत ज़्यादा काम नहीं कर पाएगा, इससे ज़्यादा काम मत कराइए। थोड़ी देर में इसको क्या चाहिए, समझ रहे हो ना, इसको ये भी ज़रूरत होती है, ठीक है, रिचार्ज लेता रहता है अपने आप को, कहीं गुटखा से और कहीं तमाकू से, ठीक है, और कहीं बीड़ी से, तो इसको ये भी ज़रूरत है, थोड़ी थोड़ी देर पे इसको रेस्ट भी करना होता है, ठीक है, तो इससे बराबर काम नहीं करवा पाओगे। और वेदर कंडीशन इसको बहुत अफेक्ट करती है, अगर थोड़ी भी बरसात हो रही है तो फिर बैठ जाएंगे कि अब तो बारिश हो रही है साहब, अभी थोड़ी देर में करते हैं ना, अभी तो काम तो हम कर लेंगे ना, अभी तो बारिश हो रही है। तो इस प्रकार की भी समस्याएं इनके साथ में आती हैं। तो एक जो डिसएडवांटेज है ह्यूमन पावर के साथ में वो ये, ये है, ठीक है। वही हम लोग जो बताया आपको हिंदी में और वही इंग्लिश में, दोनों बातें आपको लिखी हुई मिल जाएंगी। एनिमल पावर की बात कर लीजिए, जैसे एनिमल पावर में आप समझ सकते हैं कि ये आपको ऊंट दिख रहा है, ये भी काम कर रहा है, ठीक, तो इसको भी हम लोग एनिमल पावर में ही इंक्लूड करते हैं। एनिमल के पास तो बहुत अच्छी पावर होती है, लेकिन कहीं ना कहीं ये भी इसके साथ भी कुछ फायदे हैं और कुछ नुकसान भी हैं। जैसे बात करते हो power develop by an average pair of, जब हम पेयर की बात करेंगे तो एक एचपी लगा के आएंगे आएंगे, लेकिन अगर हम लोग एक सिंगल बुलक की बात करेंगे तो इसमें पॉइंट फाइव एचपी लगाएंगे। इस बात को बहुत अच्छे से समझ लेना है, ठीक है। Bullock are use for all type of farm work in all season. आप हर सीजन में हर काम बुलक से कर सकते हैं। जब तक ह्यूमन मतलब था, जब मशीनीकरण नहीं हुआ तब तक तो सारे काम कौन करता था, हमारे जो बुलक्स थे वही करते थे, ठीक है ना। अगर हम लोग एवरेज ड्राफ्ट की बात करो तो एनिमल जो ड्राफ्ट करता है वो अपने वन टेंथ वेट का करता है। मान लीजिए उसका वेट एक हज़ार किलोग्राम है तो आप सौ किलोग्राम तक का क्या उससे आराम से भार को आप जो है क्या है यूज़ कर सकते हैं। एवरेज ड्राफ्ट एनिमल जो होता है वो आपका फार्म वर्क में एक बटे दसवां भाग होता है उसके बॉडी वेट का, ठीक है ना, याद रखेंगे। चलो अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन बोलते हैं हमको ना, यूट्यूब की आदत हो गई है, यूट्यूब की आदत के कारण जो है हम क्वेश्चन बोल देते हैं, कोई बात नहीं, आप समझदार हैं, आप तो समझ ही रहे हैं ना। चलो ये हमारा क्या है, हिंदी में लिखा है।
इसके भी कुछ फायदे और कुछ नुकसान हैं। अगर हम लोग फायदे और नुकसान की बात करते हैं, बेटा जब हम हिंदी में लाते हैं हम उसको पूरा पढ़ते नहीं हैं, कोई बात नहीं, जब आप पढ़ना तो आप रोक लेना उस जगह पर, ठीक है, उसका स्क्रीनशॉट ले लेना आराम से, फिर इसके बाद पढ़ना, ठीक है। चलिए एडवांटेज की बात करो, इजीली अवेलेबल है, सबको पता है एनिमल बहुत आराम से अवेलेबल है, ऑल टाइप पे बहुत सारे काम करा लीजिए। लो इनिशियल इन्वेस्टमेंट, कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है, supplies manure to the field. और एक फायदा ये है कि जो है ये जाने के साथ साथ में, रहने के साथ साथ में मैन्योर भी आपको देगा, आप जो खेत में अवेलेबल हो सकता है। डिसएडवांटेज क्या है, इसके घाटे क्या हैं? गहला घाटा तो यही है कि बहुत ज़्यादा एफिशिएंट नहीं होता, मतलब ये वन एच पी जो होता है ये पॉइंट फाइव एच पी देने वाला है, यानी कहीं ना कहीं ये थोड़ा सा उससे कम है, ठीक। अगर एवरेज पेयर की बात करोगे तो बेटा ये क्या वन एच पी देगा। सारे सीजन में और वेदर में ये कहीं ना कहीं काम नहीं कर सकता है, क्योंकि इसकी इफिशियंसी कहीं ना कहीं इफेक्ट होती है वेदर के साथ में। अगर मान लो ज़्यादा गर्मी है, गर्मी में ज़्यादा काम नहीं कर पाएगा, बरसात है तो बरसात में भी कहीं ना कहीं उसकी इफिशियंसी डाउन हो जाएगी, उसको भी तो सर्दी लगती है यार, ठीक है ना, आप झाल थोड़ी हर टाइम उड़ा सकते हो, कहीं ना कहीं काम करते टाइम उसको भी ये चीज़ वेदर है ये इफेक्ट करता है। अगर बात करते कैन not work continuously, वो भी ज़्यादा देर काम नहीं कर सकता, आठ घंटे ना, जैसे ह्यूमन का है, कहीं ना कहीं एनिमल भी एक जीव है, तो ज़्यादा देर काम नहीं करा सकते हैं आप, तो एक कहीं ना कहीं डिसएडवांटेज उसके साथ में ये भी लगा हुआ है। अगर हम लोग बात करते हैं हिंदी की, तो हिंदी में ये आराम से लिखा है, आप इसको एक बार स्क्रीनशॉट के माध्यम से पढ़ सकते हैं, आप रोक के एक बार पढ़ लेना। मैकेनिकल पावर की बात करते हो जिसमें ट्रैक्टर आता है, पावर टिलर आता है, ये ऑयल इंजन्स आते हैं, डीजल और पेट्रोल, ये जो चीज़ें हैं ये हमारी पावर कौन सी है, ये हमारी मैकेनिकल पावर है, ये बहुत अच्छी पावर है, इसीलिए मैकेनाइजेशन को हम लोग बहुत अच्छे से पढ़ते हैं। चलिए एक बार देख लेते हैं इसके बारे में एडवांटेज क्या है इसका। सबसे पहली बात तो इफिशियंसी इसकी बहुत ज़्यादा है, मतलब एक ट्रैक्टर से आप कितना भी काम करा सकते हैं, सबसे ज़रूरी चीज़ तो यही है। इफिशियंसी बहुत अच्छी होती है, किसी भी वेदर में कोई इफेक्ट नहीं, चाहे बरसात में लेके घूमो, चाहे तुम आप जो है रैनी हो रहा है या चाहे आप जो है सर्दी में हो, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता, बराबर काम कराते रहिए। साथ साथ में लॉन्गर पीरियड तक एक साथ काम कर सकता है, सबसे ज़रूरी तो यही इसका है। डिसएडवांटेज ये है इनिशियल इन्वेस्टमेंट, आप इतना पैसा जो लेके आएंगे सबसे पहला वो कहाँ से इतना खर्च करेंगे कि आप सात आठ लाख का ट्रैक्टर भी ले लें, आठ लाख के ट्रैक्टर के बाद में फिर एक जो उसके इंप्लीमेंट हैं चार पाँच लाख के, है ना, वो भी खरीदने हैं, ट्राली भी एक दो लाख की बनवानी है, तो ये सारे जब हम लोग बात करते हैं कहीं ना कहीं ये थोड़ा इसका इनिशियल कॉस्ट बहुत महंगा पड़ जाता है। फ्यूल कॉस्टली होता है इसका, ये भी हम जानते हैं, क्योंकि दहेज में गाड़ी लेना तो बहुत सरल है, साथ में उसको जो भरवाना पड़ता है, इसलिए गाड़ी बेचनी पड़ जाती है। ले तो लेते हैं दहेज में, कह रहे हैं दहेज में गाड़ी ले लिए हैं, कौन सी लिए हैं, कह रहे हैं पल्सर ले लिए हैं, हाँ पल्सर ले लियो गुरु, इसके बाद में पेट्रोल नहीं भरवा पा रहे हैं। चलिए कोई बात नहीं, ये फ्यूल कॉस्टली है तो पता ही है आपको।
टेक्निकल नॉलेज आना चाहिए रिपेयर और मेंटेनेंस के लिए, क्योंकि अगर आपने खरीद तो लिया है ट्रैक्टर, इसके बाद में अगर आपको टेक्निकल नॉलेज नहीं है थोड़ा भी तो दिक्कत होगी, क्योंकि आपको चलाना आना चाहिए, इक्विपमेंट को बांधना आना चाहिए। मैं पता हुआ मॉल्टेड टाइप आप ले आए हैं, अब हैरो बांधने के लिए आप किसी मिस्त्री को बुला रहे हैं कि भैया ज़रा चले आइएगा, हमारे इसमें इंप्लीमेंट बांधना है, तो कितना रुपया देंगे उसको, है ना। तो ये समस्या कहीं ना कहीं एक आ सकती है। तो आप थोड़ा सा उसके साथ में टेक्निकल नॉलेज को भी जरूरी है आप समझ लें। ये सारी चीज़ें आपके हिंदी में लिखी है, एक बार आप देख लेना। अगर इलेक्ट्रिक पावर की बात करो तो इलेक्ट्रिक में पंप सेट हो गया, ये सब चीज़ें जो पंप सेट चला रहा है ये बंदा देख रहे हो ना, ये पंप सेट इलेक्ट्रिक पावर से चलाने वाला हो गया। साथ साथ में आप जब डेयरी इंडस्ट्री की बात करोगे, agriculture में ही आती है, डेयरी इंडस्ट्री में भी आपको जरूरत पड़ेगी इलेक्ट्रिक पावर की, कोल्ड स्टोरेज में भी इलेक्ट्रिक पावर की, फार्म प्रोडक्ट processing जब आप करते हो ये भी हमारा इलेक्ट्रिक पावर से होता है। मान लो गेहूं से आटा, आटा से मैदा, है ना, ये सब चीज़ें बनानी बेटा processing होगी। फ्रूट इंडस्ट्री की बात करोगे उसमें भी, फूड processing की बात करोगे, ये सारा तो इलेक्ट्रिसिटी पे डिपेंडेंट है, जो शहर में ज़्यादा होते हैं। ये processing करने की यूनिट्स जो है, कोल्ड स्टोर है, फूड चैन जो हमारी यूनिट है वो कहीं ना कहीं इलेक्ट्रिक जो एनर्जी है उस पर डिपेंडेंट होती है। वहीं हम लोग बात करते हो हिंदी की तो ये आराम से लिखा हुआ है। अगर हम लोग बात करते हो इसके डिसएडवांटेज और एडवांटेज की, तो बहुत चीपेस्ट होता है। चीपेस्ट मतलब इलेक्ट्रिसिटी कहीं ना कहीं इतनी महंगी नहीं है, लेकिन अगर हम लोग फार्म की बात करते हो तो फार्म पे और उसे कुछ कम प्राइस पे मिलती है, तो वो बहुत सस्ती पड़ती है, बहुत सस्ती। इवन हम कह सकते हैं कि जो हमारा आ, पेट्रोल डीजल है उससे सस्ती पड़ती है। दूसरी बात, इफिशियंसी बहुत अच्छी होती है इलेक्ट्रिसिटी की, और सबसे अच्छी बात यह कि ये कंटिन्यूअसली लॉन्गर पीरियड तक हमारी इलेक्ट्रिक एनर्जी को भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं। मेंटेनेंस और ऑपरेटिंग कॉस्ट इसकी बहुत कम होती है, क्योंकि इसमें जो हमारी एक बार जो चीज़ ले ली है इसके बाद फिर कोई दिक्कत नहीं होती है। Not affected by all season, इस पर सीजन का भी कोई फ़र्क नहीं है कि इलेक्ट्रिसिटी हमारी क्या इफेक्ट करेगी। इलेक्ट्रिसिटी इक्विपमेंट आप कोई भी ले लेते हो तो आराम से किसी भी वेदर में इसे चला सकते हो। डिसएडवांटेज तो एक ही है कि सबसे शुरू में जब आप लेके आओगे इंप्लीमेंट, इतना महंगा इंप्लीमेंट लगाएंगे कैसे, processing यूनिट यानी कोल्ड स्टोर जो आपका बनता है पंद्रह से बीस करोड़ में, वो बनाएंगे कैसे, यहाँ पर कहीं ना कहीं समस्या आती है। तो इसकी इनिशियल कॉस्ट बहुत ज़्यादा होती है। वहीं एक गुड टेक्निकल नॉलेज भी होना चाहिए, क्योंकि हैंडल आपको बहुत अच्छे से करना पड़ेगा। एक शॉर्ट सर्किट होता है और सब भस्म, तो ऐसा ना हो, इसलिए उसका टेक्निकल नॉलेज भी बहुत अच्छा हो, सारी चीज़ें आपके क्या हो पहले सेटल आउट हो, इस चीज़ का भी ध्यान रखना होता है। जैसा आपको हमने उर्दू में बताया वैसे ही आपका क्या है अरबी में भी लिखा हुआ है, एक बार देख लीजिएगा। चलिए रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी की बात करते हैं। रिन्यूएबल सोर्स क्या होता है? वही बेटा सोर्स जिसको आप एक बार खत्म करो और खत्म ना हो, दोबारा से फिर जनरेट हो जाए, वही रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी है। इसकी बात करो जैसे बायोमास हो गया, सन हो गया, विंड हो गया, हमारा टाइड हो गया, इन सबसे जो एनर्जी मिलती है ये हमारी कौन सी होती है? ये हमारी रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी होती है। लाइटनिंग में, कुकिंग में, वाटर हीटिंग में, अगर हम लोग food processing, water pumping, electricity generation, इन सब में हम लोग इसका यूज आराम से कर सकते हैं। पहली बात। दूसरी, इसके भी कुछ फायदे और कुछ नुकसान हैं, उन पर भी हम बात करने वाले हैं। क्या होता है, जब रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी की बात करो तो इसके हमेशा फायदे ही फायदे मिलने वाले हैं, इसका कोई नुकसान नहीं होता, क्योंकि ये जो है हम लोग एक कुसुम योजना जानते हैं क्या? बिल्कुल जानते होंगे, कुसुम योजना जो होती है वो हमारी सोलर एनर्जी से ही रिलेटेड है। चलो कमेंट बॉक्स में एक क्वेश्चन हम तुम्हें देते हैं, अब उसका आंसर तुम्हें करना है, क्योंकि आज हमने बेसिक्स को बहुत अच्छे से क्लियर कर लिया है। दोस्त अब तुम्हें सिर्फ आंसर देना है और आंसर बिना दिए नहीं जाएंगे। सेशन को लाइक करना नहीं भूलेंगे। कमेंट में आप जब कोई चीज़ सीखते हो तो कम से कम बता दिया करो सर मज़ा आया, तो उसको करना भी नहीं भूलेंगे। इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बता देना, ठीक है ना। जो एक मैन है वो कितना पावर जनरेट कर सकता है। चलो इसके बाद बाद में हम आपको यूट्यूब क्लास के बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन दे दें। जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं यूट्यूब से, तो यूट्यूब पर भी आपकी इतनी क्लासेस होती हैं कि आप अगर उसको भी रेगुलर तरीके से करते रहेंगे तो आपका सिलेक्शन कोई रोक नहीं पाएगा। जिस तरीके से हम चीज़ें दे रहे हैं बिल्कुल बहुत अच्छी हैं। दस बजे सबसे पहले करंट अफेयर संदीप सर लेते हैं। साढ़े दस बजे की बात करो संकल्प, जो जनरल agriculture की जो हमारी होती है, क्वेश्चन वाइज ये भी होती है, इन संदीप सर के द्वारा ये भी ली जाती है। फिर ग्यारह बजे agriculture सब्जेक्ट वाइज एक क्लास होती है जिसमें सब्जेक्ट को सारे एक स्पेसिफिक सब्जेक्ट को बहुत अच्छे से कवर करते हैं। वहीं साढ़े ग्यारह बजे NABARD grade A A R D की क्लास और बारह बजे MP RAEO की इस समय क्लास चल रही है। साढ़े बारह बजे FSSAI जो स्टेट एफएसओ एग्जाम है उसकी हमारी क्लास होती है। दो बजे जुनून क्लास हीना मैम लेती हैं और चार बजे कौन आता होगा बताओ, समझ तो गए होगे। हाँ बेटा हम आते हैं, ठीक है ना। कितने बजे? चार बजे मंथन में, और जरूर आया करो बेटा, बहुत अच्छी प्रैक्टिस कराते हैं, मजा आ जाएगा। सारे क्वेश्चन जब सारे एग्जाम्स में फंसते हैं ना, दिल गदगद हो जाता है। चलिए आप भी आया करें। जुनून, जुनून के बाद में मंथन, मंथन के बाद उड़ान, उड़ान किसके साथ में हम लोग करते हैं? प्रतिभा मैम के साथ में, और आगाज करते हैं फिर आकाश सर का आठ बजे, ठीक है, वो तो रोज होता ही है। तो सारे के सारे सेशन ये रोज डेली के हैं जो सेशन होते हैं। एक बार आप देख लीजिए, तीन तीन छः तीन नौ एक दस, दस सेशन तो आपको पर डे मिलने वाले हैं। अब बताइए आप क्या चाहिए आपको, ठीक है ना। इतना सब तो फ्री ऑफ कॉस्ट ये यूट्यूब की क्लासेस हैं जो आपको इस टीम के द्वारा, agriculture की टीम के द्वारा आपको मिलता है। तो दोस्त सब्सक्राइब करना तो नहीं बोलेंगे, और ऐप को डाउनलोड कर लेना, वहां पर तुम्हें पता है क्या मिलेगा, जैसे सब्जेक्ट वाइज क्विजेज हैं वहां पे आप ले सकते हो, ऐप डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां पर आपको मिल जाएगा, उससे डाउनलोड कर लेना, ठीक है ना। नहीं कर लेंगे, कर लेंगे नहीं, करो, आज ही करो और अभी करो, ठीक है। चलो अगर हम लोग बात करते हैं, कोई बैच अगर परचेस करना चाहते हो IBPS SO का, नाबार्ड ग्रेड ए या फिर MP RAEO या फिर UPSSSSCTA, किसी की भी तैयारी कर रहे हो बेटा, तो आप बैच परचेस कर सकते हो। एमएससी के एंट्रेंस की तैयारी करो तब भी ये आपको बेसिक सारी चीज़ें मिलने वाली हैं। अगर आप सारी तैयारी एक साथ बहुत अच्छे से कर रहे हैं तो आप जुड़ सकते हैं हमारे agriculture MahaPack से। ये महापैक महान पैक है बेटा, इसमें सारी चीज़ें इंक्लूडेड हैं।
और Y seven eight three A code के साथ में जैसे आप इनरोल करोगे, आपको एक साल दो साल डबल वैलिडिटी होगी तो दो साल आप बराबर इनरोल रहोगे। कोड लगाना नहीं भूलेंगे Y seven eight three A, ठीक है ना। इस कोड के साथ आप इनरोल हो जाना। साथ साथ में अगर आप crop physiology, forestry, agriculture engineering, meteorology, fisheries, sericulture, apiculture, lacticulture, इन सब्जेक्ट का बढ़िया से नॉलेज चाहते हो, फाउंडेशन से सारी क्लासेस चाहते हो, रेगुलर क्लासेस चाहते हो, ठीक है ना, तो आप हमसे जुड़ सकते हो हमारे बैच में जो मंथन के नाम से आ रहा है। इस मंथन वाले बैच में हम आपको सारी चीज़ें देते हैं जो हमारा बेटा कब से शुरू हो रहा है, ये हमारा शुरू हो रहा है नौ जून से, ठीक है। नौ जून से इसमें हम लोग जुड़ जाएंगे, एक एक करके सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से करने वाले हैं। जो बच्चे इसमें इनरोल होना चाहते हैं Y seven eight three A के साथ इनरोल हो जाना। ये सारे सब्जेक्ट, चाहे वो क्रॉप फिजियोलॉजी हो, चाहे आपका आपका मीटियोरोलॉजी हो, चाहे आपका agriculture engineering हो, फॉरेस्ट्री हो, या फिर हमारा फिशरीज हो, एपीकल्चर, सेरिकल्चर, लैकल्चर हो, इन सबको बेसिक से बहुत अच्छे से क्लियर करते हैं। तो जो बच्चे चाहते हैं इनरोल होना तो इसमें इनरोल हो सकते हैं Y seven eight three A के साथ में। I B P S A F O का भी ये कंप्लीट बैच एक हमारा है जो आपको मिल जाएगा इसमें Y seven eight three A के साथ में। ये भी अभी हमारा नौ जून से ही स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। सेशन के एंड में बस एक ही मोटिवेशन आपके लिए कि अपना प्यार हमारे लिए बनाए रखिएगा, सेशन को लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और आप अपने साथ में एक बढ़िया सा काम कि आप छोटों को प्यार, बड़ों को हमेशा क्या है सम्मान देते रहेंगे, अपने व्यक्तित्व को इस प्रकार से बनाएंगे, अपने आप को इस तरीके से निखारेंगे कि कोई भी तुमसे जुड़े तो उसे लगे बंदे में दम है। Thank you to all, love you to all. फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।